केरला के आदर्निय मुख्य मंत्री श्री पिनरई विज्यन साब पंजाब के लोगप्रिय मुख्य मंत्री श्री भगवंतमान साब मंच पे मौझूद कई राज्यों के और कई पार्टियों के आज यहाँ पे आए हुए सभी नेतागन और मंत्री गन और यहाँ पे आए हुए सभी भाईयों बेहनों आप सब लोगों को मेरा नमस्कार सबको मेरा प्रणाम मुझे लगता है आज इस देश को ये दिन भी देखना था ये जंतर मंतर वो जगह है जहाँ पे इस देश की प्रजा सरकारों के एक्स्प्लोइटेशन से तंग आके यहाँ पे धरने प्रदर्शन करने आती है लेकिन आज यहाँ पे केरला के मुझे मंत्री को अपना सारा काम काज छोड़के केरला से दिल्ली यहाँ पे धरना करने के लिए आना पड़ा केंदर सरकार की ज्यादतियों के खिलाफ मैं समझ रहा हूँ यह भी इस देश को यह दिन भी देखना था आज लगबग आधे राज्यों के अंदर विपक्ष की सरकारे हैं और आधे राज्यों के अंदर उन लोगों की सरकारे हैं जो विपक्ष की सरकारे हैं आधे राज्यों के अंदर तो लगबग सतर करोड़ लोगों को यह विपक्ष की सरकारे रिप्रेजेंट करती हैं सत्तर करोड़ लोगों को आधे देश को और इस वक्त ऐसा लगता है कि केंद्र सरकार ने विपक्ष की सरकारों के खिलाफ युद्ध छेड़ा हुआ है ऐसा लगता है कि जंग छेड़ी हुई है लड़ाई छेड़ी हुई हिंदुस्तान पाकिस्तान का रखा है हम लोगों के स क्या आप केरला के लोगों को अपना नहीं मानते, क्या आप तेमिल नाडू के लोगों को अपना नहीं मानते, क्या आप करनाटका के, दिल्ली के, पंजाब के, वेस्ट बेंगौल के लोगों को अपना नहीं मानते, क्या ये सारे पराये हैं, क्या ये भारत के नागरिक नहीं ह यहां के 70 करोड लोगों ने विपक्ष के लोगों को चुनके सरकार बनाई सम्विधान के अंदर लिखा है कि इन सरकारों की क्या पावर है शिक्षा की पावर, राज्य सरकारों की, स्वास्थ की पावर, राज्य सरकारों की सम्विधान के अंदर लिखा है कि क्या क्या पावर है आप हमें अपना कामी नहीं करने देते हैं सारी विपक्ष की सरकारों को तरह तरह से प्रताडित करने के लिए आज केंदर सरकार सारे हथखंडे अपना रही है मोटे-mोटे तहुर पे देखें तो तीन तरह से केंदर सरकार विपक्ष की सरकारों को तंग कर रही है सबसे पहला केंदर सरकार जायज फंड जो हक राजियों का वो फंड नहीं दे रही है दूसरा तरीका गवर्नर्स के और लेफ्टिनेंट गवर्नर के जरीए रोज काम में टांगड़ाती है, हर काम में टांगड़ाती है और तीसरा तरीका एजन्सीज को छोड़के जिसको मर्जी पकड़के जेल में डाले जा रहे हैं सबसे पहले मैं पहले तरीके पे आता हूँ यहाँ पे पिनरे विजियन साब बैठे हैं पंजाब के मुख्य मंतरी बैठे हैं वो फंड हमें नहीं दिये जा रहे अगर केरिला के लोगों को उनके हक के फंड नहीं दिये जाएंगे तो काम कैसे चलेगा, सरकार कैसे चलेगी केरिला की सरकार कैसे चलेगी तमिलाडू की सरकार कैसे चलेगी और हम यह भीख मांगने नहीं आए विजियन साभ यहाँ पे अपने घर के लिए अपने परिवार के लिए पैसे मांगने नहीं आए अपने बच्चों के लिए अपने भीवी बच्चों के लिए पैसे मांगने नहीं आए वो केरला के लोगों के लिए पैसे मांगने आए हैं आज पंजाब के मुख्यमंतरी अपने तीन करोड़ लोगों के लिए फंड मांगने के लिए आए है मैं दिल्ली का मुख्यमंतरी अपने दिल्ली के दो करोड़ लोगों का हक मांगने के लिए आया हूँ समविधान में लिखा है कि कितना पैसा किस सरकार को मिलेगा ये वाला टेक्स आएगा मैं इंकम टेक्स में था ये थोड़ा सा जादा जानता हूं इसको तो कितना फंड कौन सी सरकार कितना फंड इस्तेमाल करेगी कैसे इस्तेमाल करेगी फिनेंस कमिशन होगा फिनेंस कमिशन तैय करेगा ये पैसा केंदर के पास जाएगा, ये पैसा राज जिसर का, अरे जो हमारा हक है, हमारा नहीं, लोगों का हक है, केरला के लोगों का हक है, तमिलाडू के लोगों का हक है, वेस्ट बेंगाल के, पंजाब के, दिल्ली के लोगों का हक है, वो हक आप कैसे छीन सकते हैं लोगों क आप उनका काम कैसे रोक सकते हैं अगर आप हमारे लोगों के पैसे नहीं देंगे तो हम सड़के कैसे बनाएंगे बिजली कैसे देंगे लोगों का विकास कैसे करेंगे मैं भी एक दो बैनर देख रहा था उसमें लिखा था कि के केरला के 8400 करोर रुपे रोके हुए और मान साथ से मैं थोड़े दिन पहले बात कर रहा था पंजाब के भी 8000 करोड़े से ज्यादा फंड रोके हुए है अब एक एक फंड अभी पंजाब सरकार थोड़े दिन पहले सुप्रीम कोट में गई कि हमारा पैसा रिलीज नहीं कर रहे RDF का पैसा RDF लगए 4000 करोड़ बनता है 500 करोड रुपे रूरल डवलप्मेंट फंड का पैसा रिलीज नहीं कर रहे केरल भी गया है सुप्रीम कोट की हेरिंग अब अगले हफते फिक्स हुई है और तुरंत केंदर सरकार से फोन आ गया आई ये बैठके बाद करते हैं तो हम चोटी चोटी बातों के लिए सुप्रीम कोट जाएंगे क्या ये क्या बत्तमीजी है आप अपना काम यूनी करते हैं हम हर चीज़ के लिए सुप्रेशूइंग कोडד के पास और भी तो बहुत काम है सुप्रेशूइंग बहा हूँ कैसे से जन्ता के कैसे से हम अपने फंड लेने के लिए हमें फंड लेने के लिए जंतरमंतर पर आके बैठना पड़ेगा आप लोगों को जानके ताज्यूब होगा दिल्ली के लोग मिलके साल में दो लाख करोड रुपए का इंकम टैक्स देते हैं दो लाख करोड और उस दो लाख करोड में से बदले में दिल्ली के लिए हमें कितना पैसा मिलता है गैस कर सकते हैं आप लोग 2,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 कपिल सिबल साब का स्वागत है दूसरी चीज गवर्नर्ज और लेफ्टिनेंट गवर्नर्ज के जरीए ये जिस तरह से सरकारों को तंग कर रहे है समविधान के अंदर साफ साफ लिखा है कि ये हमारे सब्जेक्ट्स हैं उन सब्जेक्ट्स के अंदर भी रोज गवर्नर हर राज्य के अंदर टांग डा रहे है सबसे इंट्रेस्टिंग तो अभी पंजाब के अंदर हुआ पिछले साल पंजाब सरकार ने बजट सेशन अपनी असेंबिली का बजट सेशन कॉल करने के लिए गवर्नर के पास फाइल भेजी गवर्नर ने बजट सेशन करने की परमिशन नहीं दी सोची एक चुनियोई सरकार फुल स्टेट उसका मुख्यमंत्री उसकी कैबिनेट प्रस्ताव पारित करके कहती है कि हम फलानी तारिक से बजट सेशन बुलाएंगे और उसमें राज्य का अगले साल का बजट पास करेंगे गवर्नर ने बजट सेशन की भी परमिशन नहीं दी अल्टिमेटली सुप्रीम कोट जाना पड़ा सुप्रीम कोट ने गवर्नर को खुब लताड़ा लेकिन प्रॉब्लम यह कि इनको लताड़ का गाली गलोच का सुप्रीम कोट रोज लताड़ता है इन लोगों को इनको कोई फरक ही नहीं पड़ता तो इस तरह से दिल्ली के अंदर तो आप सब लोग देखी रहें कि हर काम के अंदर किस तरह से लेफटिनिन गवर्नर हर कामके अंदर छोटे से छोटे कामके अंदर टांग अड़ा रहें और तीसरे तरीका है E.D. यब इनका एक एक नया हथियार आ गया E.D. अभी तक इस देश के अंदर ये कानून होता था कि अगर आपने कोई क्राइम किया तो उसकी जांच होती थी फिर उसमें मुकदमा चलता था मुकदमे में तेह होता था कि कौन-कौन दोशी है कौन-कौन निर्दोश है जो दोशी है उसको सजा मिलती थी वो जेल जाता था मुकदमे के बाद मुकदमा खतम होने के बाद आदमी जेल जाता था जिसको दोशी माना जाता था अब तैय कर लेते हैं कि इसको जेल भेजना है तो उसको पकड़ लेते हैं उसको जेल में डाल देते हैं फिर सोचते हैं अब इस पर क्या मुकदमा करें इस पर क्या केस बनाएं फिर ये केस बनाते हैं और केस बनाने के बाद फिर वो तब तक जेल में रहता है जब तक की मुकदमा पूरा ना हो जाए और वो निर्दोष साबित ना हो जाए हमारे देश के अंदर 15-15 साल लग जाते और जब तक उस आदमी का मुकदमा पूरा नहीं हो जाता, वो निर्दोष साबित नहीं हो जाता, तब तक वो जेल से बाहर नहीं आएगा, ये तो बहुत खतरनाक है, अभी हेमन सुरेन साब को इन्होंने जेल में डाल दिया, अभी तक उनके ओपर कुछ भी साबित नहीं हु और ये तो किसी को भी कर दें, कल मुझे पकड़ के जेल में डाल देंगे, विजेन साब को पकड़ के जेल में डाल देंगे, स्टेलिन साब को पकड़ के जेल में डाल देंगे, सितरह मया साब को पकड़ के जेल में डाल देंगे, सुखविंदर जी को किसी भी को भी नहीं इनके सामने, तो यह आप यह किसी भी को भी पकड़ के जेल में डाल देंगे, उसकी सरकार तोड़ देंगे, और फिर अपनी सरकार बना लेंगे, यह क्या चल रहा है, कह रहे हैं केजली वाल भरष्ट है, मैं पूछना जाता हूं, मैंने दिल्ली में बिजली सस्ती, बि बिजली महंगी करने वाला चोर है, दिल्ली में मैंने सबका इलाज मुफ्त कर दिया, चाए गरीब हो, चाए अमीर हो, सरकारी अस्पदाल में चले जाओ, सबका दवादारू, सब फ्री, मद्य पर्देश में, गुजरात में, उत्तर पर्देश में चले जाओ, इतना महंग इलाज सरकारी अस्पदालों का बेड़ा गर्क कर दिया इन लोगों को, मैं पूछना हूँ, उन लोगों का इलाज फ्री करने वाला चोर है, कि लोगों का इलाज महंगा करने वाला चोर है, किसी को भी पकड़के चोर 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 चिलाना चालो कर देते हैं लो मैं बीजेपी वालों को कहना भी चाहता हूं समय का चक्र घूंगता है समय बड़ा बल्वान है एहंकार मत करो भगवान ना करे कल समय का चक्र जब घूमेगा और तुम इधर होगे और हम उधर होएंगे कहीं ऐसा ना हो कि यही कानून तुम को खाने के लिए दोड़ें उसके बाद जैहन